आज का यूग पूरी तरद डिजिटल हो चुका है ऐसे मगर आपको किसी को मनी ट्रांसफर करनी हो तो इसके लिए भी डिजिटल आप्शन्स उपलब्द है यूनिफाइट पेमेंट इंटरफेस या यूपी आई बेस्टेब्स लेकर मॉबाइल बैंकिंग तक कई अलग अलग तरीकों से बेंक अकाउन्ट तो इसके पैसा ट्रांसफर किया जा सकता है चलिए हम आपको बताते हैं कुछ आसान तरीके जिने यूज कर आप गलती से किसी और के अकाउंट में ट्रांसवर हुए अपने पैसो को वापस पास सकते है सबसे पहले जब आप किसी के खाते में पैसे ट्रांसवर कर रहे हो तो उस व्यक्ती से फोरन बात करे और पुस्टी कर ले कि उसके अकाउंट में पैसे पहुँचे या नहीं ऐसे करने पर अगर उस व्यक्ति के बैंक खाते में पैसे आ गए है तो आपने सही ट्रांजेक्शन किया है वही अगर पैसे नहीं पहुँचे तो चेक करें कि आपने पैसे किस अकाउंट में ट्रांसवर किये है अगर आपसे पैसे ट्रांसफर करते समय गलती से किसी और के अकाउंट में पैसे ट्रांसफर हो गया है तो सबसे पहले आपको इस बारे में अपने बैंक को लिखित में बताना चाहिए और transaction के बारे में पूरी जानकारी देनी चाहिए इसमें transaction की तारिक, समय, अपना account number और जिस account में आपने गलती से पैसे transfer किये है इन सब की पूरे details लिखे कई बार गलत account number या IFSC code के कारण आपने जो पैसे transfer किये है वो खुद ही आपके account में वापस भी आ जाते है लेकिन इसमें कुछ वक्त जरूर लग सकता है वह अगर आपके account में पैसे वापस नहीं आए है तो आप अपने bank की branch में जाए और वहां branch manager से मिलकर या पता करने की कोशिश करे कि आपके द्वारा गलती से किस bank के खाते में पैसे transfer हो गये है ऐसे में अगर ये गलत transaction आपके ही bank के किसी branch से हुआ है तो उस सिती में आसानी से आपके खाते में पैसे आ जाएंगे बता देखिए अगर आप से गलती से दूसरे bank के account में पैसे transfer हो गये है तो ऐसी सिती में पैसे वापसी में थोड़ा समय लग सकता है बरहाल आपको अपने bank से ये मालूमात करनी चाहिए कि किस शहर की किस branch के किस account में money transfer हुए है ऐसा करने पर आप भी अपने पैसो की वापसी की कोशिश कर सकते है वैसे जब भी आप अपने bank account से किसी और की account में money transfer करते है तो आपको एक message ज़रूर deliver होता है इस message में साफ साफ शब्दों में लिखा होता है कि यदि transaction गलत है तो कुरूपया इस message को इस number पर भेज़े गौर तलब है कि भारतिया रिजो बैंक ने भी निर्देश दिये हुए है कि यदि गलती से पैसे किसी दूसरे के account में जमा हो जाते है तो आपके बैंक को इस सम्मंद में जल्द से जल्द कारिवाई करनी होगी बैंक आपके पैसे को गलत account से सही account में वापस लाने के लिए जिम्मेदार है इस खबर के बारे में अपने विचार नीचे कमेंट बॉक्स में लिक कर बताए वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ सेर्ड करना ना भूले साथ ही हर खबर सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सबस्क्राइब कर ले